जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंडियन आर्मी के वो क्वेश्चन जो कि आपके आर्मी के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए नई साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं भगवान से यही प्रार्थना करूंगा कि आने वाली साल आपके लिए जॉब देकर ही जाए, ठीक है। 2022 में आपके लिए जो भी आप इंडियन आर्मी या फिर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं वो आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों हमारा, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? Kaziranga national park is located in, ठीक है। तो दोस्तों काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भारत के असम राज्य में स्थित है और ये एक सींग वाले गेंडे के लिए जो है वो प्रसिद्ध है, ठीक है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number two. Question number two है हमारा, Statue of Liberty is situated in. Statue of Liberty स्थित है, तो दोस्तों स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी स्थित है न्यूयॉर्क में, तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three, headquarters of DRDO, ठीक है। डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर है? दोस्तों डीआरडीओ से संबंधित मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं और बहुत बार क्वेश्चन कराए हैं, तो आज आपके लिए दोस्तों ये बताना है कि डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या होती है। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन है कि डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर है, तो दोस्तों डीआरडीओ का जो मुख्यालय है वो है नई दिल्ली में, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, कंबाला भैंस दौड़ भारत के किस राज्य में आयोजित की जाती है? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिपीटेबल क्वेश्चन है, ठीक है। Kambala buffalo race is held in which Indian state? तो दोस्तों कंबाला एक पारंपरिक भैंस दौड़ है और ये भारत के कर्नाटक राज्य में जो है वो आयोजित की जाती है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? ठीक है, which river is known as sorrow of Bengal, ठीक है। तो किस नदी के लिए बंगाल का शोक कहा जाता है? बंगाल का शोक कहा जाता है दोस्तों दामोदर नदी के लिए, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब यहाँ पर दोस्तों एक क्वेश्चन और बनता है और उस क्वेश्चन का आंसर जो है वो इसी ऑप्शंस में है, ठीक है। आपको बताना है कि बिहार का शोक कौन सी नदी के लिए कहा जाता है। अगर आपको पता है तो कमेंट में जरूर बताएं।
अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? तो दोस्तों प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ आपको बताना है। तो 12 नवंबर 1930 के लिए जो है वो प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था। यहाँ पर थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर मैं 1920 टाइप करना चाह रहा था जो कि नहीं हो पाया। तो जब इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए मैं अपलोड करूंगा तो यहाँ पर मैं इसको सही करके ही करूंगा, ठीक है। तो गोलमेज सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? 1930 में हुआ था, सही है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन। और क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, where is the headquarter of W H O? W H O का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट, मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों शायद आपको इसका ये तो पता हो कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी, लेकिन क्या आपको ये पता है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ पर की गई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी दोस्तों ढाका, बांग्लादेश में, जो कि अभी बांग्लादेश में है, पहले ये इंडिया में ही था, क्योंकि आप सभी को पता है कि बांग्लादेश, पाकिस्तान और इंडिया फ्रीडम से पहले एक ही देश थे, ठीक है। तो मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में की गई थी दोस्तों, और कहाँ पर की गई थी? ढाका में, ठीक है। 30 दिसंबर 1906 इसकी जो है वो एग्जैक्ट डेट है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली किस वर्ष भारत की राजधानी बनी? ठीक है, तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कोलकाता थी। तो आपको ये बताना है कि दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी। तो दोस्तों दिल्ली जो है वो भारत की राजधानी बनी थी दिसंबर 1911 में। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन। और क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा हेडक्वार्टर ऑफ पीएनबी, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक का इस मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी। मैं आपके लिए बहुत मेहनत करता हूं, बहुत अच्छे अच्छे टॉप लेवल के क्वेश्चन लेकर आता हूं, लेकिन आपका जो सपोर्ट है वो मुझे नहीं मिल पा रहा। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर किया करें, जिससे वीडियो जो है वो ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, Indira Gandhi international airport is located in, Indira Gandhi अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जिसके लिए हम आईजीआई भी बोलते हैं, ये कहाँ पर है? दिल्ली में स्थित है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, who is current CJI of India, यानी कि सीजीआई की दोस्तों फुल फॉर्म होती है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो वर्तमान में भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो कौन हैं? तो दोस्तों इस समय भारत के सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम क्या है आपको बताना है। तो दोस्तों उनका नाम है बी एन रमन, ठीक है। और 24 अप्रैल 2021 से ये भारत के सीजीआई बने थे। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, एन वी रमन इनका नाम है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा, पश्चिम बंगाल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? दोस्तों आज आपने देखा होगा कि ये करंट अफेयर्स का भी क्वेश्चन है, ठीक है। तो मेरे पास में काफ़ी सारे कमेंट आते हैं और पूछते हैं आप लोग कि सर करंट अफेयर्स से भी कितने क्वेश्चन आते हैं। तो एक या दो क्वेश्चन हार्डली आपके एग्जाम में करंट अफेयर्स से आता है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, वो क्वेश्चन भी मैं कवर करा दूंगा, ठीक है। तो who is the current chief minister of West Bengal? तो वेस्ट बंगाल के जो चीफ मिनिस्टर हैं दोस्तों वो कौन है? ममता बनर्जी। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अमेरिका ने हिरोशिमा यानी कि जापान पर परमाणु बम कब गिराया था? तो दोस्तों अमेरिका ने जब हिरोशिमा पे परमाणु बम गिराया था तो वो गिराया था 6 अगस्त 1945 के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 15। और दोस्तों इस क्वेश्चन के बाद में आपको इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना है, ठीक है। चलिए, Who was the founder of the Forward Bloc organisation? Forward Bloc संस्था के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों फॉरवर्ड ब्लॉक जो संस्था थी उसके संस्थापक थे सुभाष चंद्र बोस। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ठीक है। चलिए दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर दें। और दोस्तों आपसे एक चीज़ मैं और पूछना चाहता हूं कि वीडियो की अगर आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।